हालो दोस्तो आप सोभी का स्वागत है आपके अपने येटूब चैनल धासो मैद पर दोस्तो मैं हूँ विस्तुजी त्यादव आज आप लोग को 11th क्लास के सिलेवस के बारे में बताएंगे कि 11th क्लास में जो है कौन-कौन सा चेप्टर परना है और कौन-कौन सा चेप्टर आप लोग के लिए इंपोर्टेंट है ठीक है दोस्तो तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं जानते हैं कि 11th क्लास में कौन-कौन सा चेप्टर परना है तो देखिए दोस्तो सलेवस for 11th तो पहला चेप्टर आपको परना है सेट्स इसको हिंदी में हम लोग कहते हैं ठीक है दोस्तो दूसरा चेप्टर आपका है relation and functions यानि संबंध और फलन तिसरा चेप्टर आपको परना है trigonometric function यानि तिर्कोन में तिये फलन चौथा चेप्टर आता है algebra में ठीक है ना तो algebra के अंतरगात जो है चार पांच छो साथ आठ नो तक आता ठीक है ना जिसमें चौथा नमबर में देखिए mathematical induction यानि गनितिये आगमा ये algebra के अंतरगात आता है चेप्टर पाच्मा चेप्टर आपका है complex number समरिक संख्याए ये भी algebra के अंदर आता है छठा चेप्टर आपका है linear inequalities यानि रैखिक असमिकाए साथमा चेप्टर आपका है permutations and combinations यानि क्रम चै एवं सं चै आठमा चेप्टर आपका है binomial theorem यानि दूइपद पर्मै नौमा चेप्टर आपका है sequence and series अनुक्रम और स्रेनी तो ये सारे चेप्टर जो है algebra के अंतरगा आते हैं ठीक है दोस्तों तो चलिए आगे बढ़ते हैं अब आता है coordinate geometry में जो है एक दो तीन चार पांच छे छोग चेप्टर जो है coordinate geometry के अंतरगत आते हैं ठीक है दोस्तों इसमें पहला चेप्टर देखिए क्या coordinate geometry का पहला चेप्टर है straight line यानि सरल रिखा उसके बाद है circle यानि breath उसके बाद है आपका पारा बोला यानि परवल है उसके बाद ellipse यानि दिर्ख ब्रित उसके बाद है hyperbola यानि अती परवल है उसके बाद आपका है three dimensional यानि three VMA उसके बाद दखिए calculus calculus के अंतरगत जो है दो चेप्टर आते हैं एक चेप्टर है limit and derivative तब पहला आप का हो गया limit और दूसरा हो गया derivative ठीक है दोस्तों तो पहला चेप्टर limit calculus के अंतरगत आते हैं और दूसरा चेप्टर है derivative जो calculus के अंतरगत आते हैं तो इसको हिंदी में हम लोग कहते हैं सीमा और अब कलर ठीक है दोस्तों और यह आपका special chapter statics यानि सांखी की और अगला है probability य प्राशा बता देते हैं तो देखिए आपके life से जुरा हुआ important chapter कौन-कौन सा है देखिए पहला chapter आपका important है sets यानि समुझ यह बहुत सारे chapter में मदद करता है यह sets जो है relation and function में काम देगा फिर probability में काम देगा बहुत सारा chapter में काम देता है अगला देखिए important chapter यह आपका very very important है trigonometric function यानि तिरकोन मितिये फलन यह जो है आपके 10th, 11th, 12th और आगे competition का भी त्यारी किजिएगा उसमें भी यह chapter काम करेगा यह chapter आपको जान नहीं छोड़ेगा ठीक है ना trigonometric function जो है 11, 12th competition सभी में इस chapter से question पूछे जाते हैं ठीक है दोस्तों चलिए अब आपके लिए important आपका है complex number यानि समरिक संख्या है उसके बाद permutations and combinations उसके बाद binomial theorem उसके बाद sequences यह सब चेप्टर जो है आपके लिए important है ठीक है दोस्तों आप coordinate में देखिए state line आपका important है circle important है पारा बोला भी important है ellipse भी important है hyperbola भी important है और three dimensional भी important है आपके लिए coordinate में यह सारा chapter आपके life के लिए important है ठीक है दोस्तों चलिए अब आजाए calculus में calculus में limit and derivative भी आपका important है और इसमें प्राइकता आपका important है ठीक है दोस्तों अगर आपके life के लिए यह सब chapter का त्यारी अगर कर लिए तो समाझ जाए कि 11th में कोई दिक्कत नहीं 12th में भी कोई और आने वाले competition के दौर में भी आप लोग के लिए कोई दिक्कत नहीं होने वाला ठीक है दोस्तों तो यह chapter के बारे में जो है जितना भी chapter पर हम तिक लगा चुके है यह chapter पर विशेश ध्यान देना है आप लोग को क्योंकि आपके life से जुरे हुए यह chapter important है ठीक है तो चलि 12 वाले विद्यार्थी भी सुन ले अगर आप 12 के विद्यार्थी होंगे आपके लिए यह कोडिनेट जो मेट्री का टोटल चेप्टर important है 12 क्लास के कहा है कि यह सारा चेप्टर जो है 12 क्लास में भी यूज होता है ठीक है दोस्तों और 12 क्लास में यूज होने वाला trigonometric function भी ठीक है दोस्तों तो चलिए दोस्तों फिर आप लोगों से अगले वीडियो में मुलाकात करते हैं पहला चेप्टर 6 यानि समुझ ले करके ठीक है दोस्तों चलिए आज के लिए इतना ही जय हिंद जय भारत